उधम सिंह नगर के सितारगंज में निकल रहे नगर कीर्तन में जहां फूलों की वर्षा हो रही थी, वहीं पुरानी रंजिश के तहत एक गुट के लोगों ने खेली खून की होली। आरोप है कि दड़ा फार्म के लोगों ने सरे बाजार नगर कीर्तन में फायरिंग की, जिसमें हत्या के गवाह समेत दो लोगों की मौत हो गई और तीन लोग घायल हो गए। फायरिंग से नगर कीर्तन में अफरा तफरी मच गई। खूनी संघर्ष के बाद दोनों ही पक्ष आमने सामने आ गए, जिससे तनाव की स्थिति उत्पन्न हो गई। एसपी क्राइम कमलेश उपाध्याय व अन्य थानों की फोर्स मौके पर पहुंच चुकी है। सितारगंज में आज नगर कीर्तन धूमधाम से निकल रहा था। लोग फूलों की वर्षा कर रहे थे कि अचानक बाजार में फायरिंग शुरू हो गई। फायरिंग में दलजीत सिंह पुत्र गुरमुख सिंह निवासी जनता फार्म एवं नगर कीर्तन में शिरकत करने आए हरवंश सिंह पुत्र जागीर सिंह की गोली लगने से मौत हो गई। बताया जा रहा है कि मृतकों में एक पूर्व में हुई जयमल सिंह की हत्या का चश्मदीद गवाह शामिल है। फायरिंग में राजेंद्र, बलजीत सिंह एवं हरजीत सिंह घायल हो गए। अचानक हुई फायरिंग से नगर कीर्तन में भगदड़ की स्थिति उत्पन्न हो गई। हालांकि नगर कीर्तन में पर्याप्त पुलिस फोर्स चल रहा था, लेकिन अचानक हुई फायरिंग से पुलिसकर्मी सकते में आ गए। घायलों को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र ले जाया गया, जहां से उन्हें हायर सेंटर के लिए रेफर कर दिया गया है। बताया जा रहा है कि दड़ा फार्म एवं जनता फार्म के लोगों के बीच जमीनी रंजिश चल रही है। पूर्व में जनता फार्म के एक व्यक्ति की हत्या की जा चुकी है। इसी रंजिश में रविवार को फायरिंग की गई। बताया जा रहा है कि फायरिंग के बाद पुनः दोनों पक्ष आमने सामने आ गए। बताया जाता है कि फायरिंग के आरोपी भी उपचार कराने अस्पताल पहुंचे। मृतकों के रिश्तेदारों ने अस्पताल घेर रखा है। वहीं फायरिंग के आरोपियों को बाहर निकालने की मांग कर रहे हैं। पुलिस प्रशासन ने आरोपियों को अस्पताल के कमरे में ही बंद कर रखा है। इस दौरान अस्पताल के गेट पर पुलिस से धक्का मुक्की भी की गई। सूचना पर SP crime Kamlesh Upadhyay, CO city Swatantra Kumar Singh मौके पर पहुंचे। उन्होंने आसपास के थानों की पुलिस फोर्स भी बुला ली। SSP doctor Sadanand S Date भी घटनास्थल पर पहुंच गए। CRIME STORY के लिए उधम सिंह नगर के सितारगंज से हर्ष तनेजा की रिपोर्ट।